मेरे भाई लोगों को जो कि keyboard के दीवाने हैं, आज एक नया टॉपिक, एक नया इंटरेस्टिंग keyboard लेकर आ गया हूं। इस तरह के keyboard को बोलते हैं क्यू एम के keyboard, यानी कि क्वांटम mechanical keyboard. इंडिया में बहुत कम या फिर ना के बराबर यूट्यूबर्स जो है इसको कवर कर रहे हैं, लेकिन हम फॉर्चुनेट है कि EPOMAKER ने हमें ये keyboard भेज दिया है और वो भी एक नहीं दो ऐसे keyboard भेजे हैं जो कि क्वांटम mechanical keyboard फर्मवेयर पे अपडेटेड है और साथ ही उस पर एड ऑन लगता है वी आई ए का। सारी बातें होंगी, सारी चीजें आपको क्लियर कर दूंगा, लेकिन दोस्तों इससे पहले कि इस एपिसोड में आगे फर्दर प्रोसीड करें, नीचे जो भरोसे वाला बटन है, नीचे जो सब्सक्राइब वाला बटन है, उसे जोर से दबाओ, नोटिफिकेशन कॉल पे करो, क्योंकि यही वो ताकत है दोस्तों जो हमें इस तरह के न्यूट्रल अनबायस्ड रिव्यूज बनाते रहने के लिए मदद करती है, हमें एनर्जी देती है। और अब जो है आप डायरेक्टली भी इस चैनल को इसी तरीके से सपोर्ट कर सकते हो। वो कैसे? अगर आप कोई प्रोडक्ट लेने का सोच रहे हो, हमें हमारे Instagram handle at the rate tech box official में आके उसके बारे में बताओ। हम जो है उसे लेने में आपकी मॉनिटरी तरीके से कुछ मदद करेंगे और एवज में आप हमें उसे रिव्यू करने देना। रिव्यू होने के बाद दो से तीन दिन के अंदर आपका प्रोडक्ट आपके पास with a surprise gift. That's being said, चलिए आज बात करते हैं EPOMAKER के T H eighty Pro V two और E K twenty X की बात, T B H यानी tech box hindi के साथ। अच्छा दोस्तों, इन दोनों keyboard में आज इतने सारे जैम पैक्ड फीचर हैं कि इनको बताने में काफी टाइम लगेगा और एपिसोड जो है लंबा हो सकता है, इसीलिए हमने जो है अनबॉक्सिंग का एक A S M R आपके लिए स्पेशली बना के इंस्टाग्राम में पोस्ट कर रखा है। इंटरेस्टेड हो तो हमारे Instagram handle at the rate tech box Hindi official में जाकर उस वीडियो को आप देख सकते हो, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैं छोड़ दूंगा। तो चलो शुरू करते हैं सबसे पहले T H eighty Pro V two के बॉडी टू वेट रेशियो से। तो देखो पचहत्तर परसेंट के keyboard के ऊपर जब आपको वेट देखने को मिलता है आठ सौ चौरासी ग्राम, तो अंदर मसाला भरपूर देखने को मिलेगा, ये गारंटी है। और साथ ही जो दूसरा वाला keyboard है E K twenty X, ये है नमपैड। अगर आप keyboard लेते हो पचहत्तर परसेंट और उसके साथ नमपैड अलग से जोड़ना चाहते हो, जो कि keyboard एंथुसियास्टिक वर्ल्ड में जो है फेमस है, तो आप जो है इस तरह का सेटअप बना सकते हो। ये keyboard का जो रेशियो बनेगा वो बीस परसेंट का बनेगा। टोटल पचानवे परसेंट जो है आप अचीव करोगे इस keyboard के कॉम्बिनेशन से। और अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी की, पी पी डी आपको संदेह रखने की जरूरत नहीं है, इस keyboard में देखने को मिलेगा। वही जो नमपैड वाला keyboard है, यहाँ पे आपको मेटल कंस्ट्रक्शन देखने को मिलेगा, to be precise aluminium construction देखने को मिल रहा है। और अगर कलर की बात कर ले, ऑप्शंस बहुत सारे हैं। जो T H eighty Pro V two है उसमें आपको व्हाइट एंड ब्लैक कलर देखने को मिलता है, जबकि जो आपका नमपैड है वो सिर्फ ब्लैक में आता है। अगर बात करें अटैचमेंट्स की, डबल साइज की इंक्लिनेशन क्लिप आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है विथ रबर ग्रिप्स, साथ ही आपको नमपैड के ऊपर भी चार रबर ग्रिप्स लग के आते हैं। चलिए अब ध्यान देते हैं इनकी डिटेल्स की। देखो keyboard जो है इतना धांसू है तो इसमें डिटेल्स भी बहुत जबरदस्त है। फॉर एग्जाम्पल जो बड़ा वाला keyboard है उस पे आपको एक मैग्नेटिक की देखने को मिलेगा। ये एस्थेटिक लुक को तो एनहांस करता ही है, साथ ही छोटे छोटे जो पेपर्स हैं वो भी आप इंपॉर्टेंट यहाँ पे लगा सकते हो। और अगर बात करें, देखो पीछे जो है आपको एक डोंगल के लिए पोर्ट देखने को मिल जाएगा, साथ ही सेंटर में आपको ब्लूटूथ और वाईफाई टॉगल करने के लिए और साथ ही वायर्ड ऑफ कोर्स उसके लिए आपको स्विच देखने को मिल जाएगा और उसके साइड में जो है आपको टाइप सी केबल लगाने के लिए जगह भी देखने को मिल जाएगी। वायर मैनेजमेंट करने वाले मेरे बंदों को एक चीज बहुत अच्छी लगेगी कि यहाँ पे जो प्लेसमेंट है टाइप सी केबल का वो सेंटर ओरिएंटेड है, तो ये उनके केबल मैनेजमेंट के लिए काफी बढ़िया होने वाला है। हालांकि ब्लूटूथ फाइव और wifi two point four gigahertz जैसे कि आप देख रहे हो दोनों ही इस keyboard में सपोर्टेड है। और अगर बात करें नमपैड की तो यहाँ पर भी कॉन्फ़िगरेशन आपको बिल्कुल डिक्टो सेम देखने को मिलेगा। शुरुआत में आपको टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज का मैग्नेटिक अटैचमेंट देखने को मिलता है, उसके बाजू में ब्लूटूथ और वाईफाई साथ ही केबल के मोड में टॉगल करने के लिए स्विच देखने को मिलता है और उसके बाजू में आपको टाइप सी केबल का अटैचमेंट जो है देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल दोनों keyboard एक ही तरीके से बनाया गया है, इसके साथ ये कंपैटिबल हो इसीलिए इसी तरीके से बनाया गया है। और अगर बात करें केबल के लेंथ की, one point eight metre braided cable type A to type C आपको दोनों keyboard में ही देखने को मिलेगा ब्लैक कलर में। अब हम बात करेंगे यहाँ पे स्विच सिस्टम, की कैप और एकॉस्टिक ट्रीटमेंट के बारे में। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं T H eighty Pro V two के ओवरऑल स्विच सिस्टम के बारे में। देखो यहाँ पे जो पूरा मामला है आपको पीबीटी की कैप्स का देखने को मिल रहा है। पीबीटी की कैप्स जो है पास थ्रू नहीं है। महंगे वाले जो keyboard आते हैं, प्रीमियम जो keyboard आते हैं, उनमें जनरली पास थ्रू keyboard देखने को नहीं मिलता। आपको अगर थॉकियर keyboard पसंद है तो यहाँ पे आपको जो है थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। और अगर बात करें लेआउट की, देखो चेरी लेआउट आपको देखने को मिलेगा या ऐसे लेआउट भी कह सकते हो की कैप का आपको देखने को मिलेगा। अल्ट्रा एर्गोनॉमिक है, हाथों में जैसे कीज जो है चिपक जाती हैं। और अगर बात करें कलर्स की तो यहाँ पे डुअल कलर की कैप आपको देखने को मिलेगा, ग्रे देखने को मिलेगा, ब्लैक देखने को मिलेगा। एक ही एक्सेंट के अंदर डार्क हॉर्स वाला जो थीम है आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। EPOMAKER के मुलान स्विच जो है यहाँ पे लगाया गया है, which is a linear switch, और इसका साउंड जो है आपको थोड़ी देर में सुना दो, थोड़ा सा पेशेंस रखो। पहले इसके डिनोमिनेशंस की बात कर लेते हैं। देखो एक्चुएशन फोर्स है सैंतालीस G plus minus ten G। अगर बात करें ट्रैवल डिस्टेंस की three point eight mm to zero point two mm, और स्वैपेबल, हॉट स्वैपेबल सारी तरह से है, थ्री पिन फाइव पिन सबको सपोर्ट करता है। और ये जो चीजें हैं, जो भी मैंने फीचर्स बताया, ये दोनों keyboard पे इंप्लीकेटेड है, यानी कि दोनों keyboard पे आपको सेम चीजें ही देखने को मिलेगी। अब जो है एक आपको बढ़िया सा साउंड टेस्ट सुनाता हूं, ये रहा साउंड टेस्ट आपके लिए। साउंड बढ़िया लगा दोस्तों। अब ये जो साउंड है ये क्यों आ रहा है उसकी भी बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो ये स्विच देख रहे हो ना, मुलान स्विच, ये बेहतरीन अपने आप में ही साउंड करता है। उसके ऊपर यहाँ पे ये स्विचेस प्रील्यूब्ड है फैक्ट्री से ही, साथ ही जो स्टेबलाइजर्स आप देख रहे हो ये भी प्रील्यूब्ड है फैक्ट्री से ही। और एक नहीं, दो नहीं, बल्कि छह लेयर्स का यहाँ पे एकॉस्टिक ट्रीटमेंट आपको इस keyboard के ऊपर देखने को मिलता है। सबसे पहले गैस्केट देखने को मिलेगा, then flex के पीसी प्लेट देखने को मिलता है, then P C B foam, I X P switch sheet, हाईफाई शीट, उसके बाद आता है आपका पीसीबी, then आपको आगे नीचे देखने को मिलेगा सॉकेट फोम और उसके बाद बॉटम फोम। इतने सारे जब फोम एक साथ हो तब जाके ये साउंड आता है। नो डाउट इसको हम घर में भी अचीव कर सकते हैं, उसके लिए मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखा है, यहाँ पे आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। लेकिन इसका जो साउंड है वो आपको फर्स्ट टाइम में ही जो है प्यार में डाल देगा, ये मेरी गारंटी है। और अगर आपको पसंद आ रहा है इसकी लाइटिंग तो ये भी बता दूं, इसके अंदर जो लाइटिंग है वो सारे साउथ फेसिंग लाइटिंग देखने को मिल जाता है, इसलिए यहाँ पे जो लाइट्स हैं वो इतने विविड है, सैचुरेटेड है और ब्राइट एंड अप भी है। और ये सारी चीजें जो है आगे चल के मैं बताऊंगा कैसे कस्टमाइज होती है। और ये जो आप अकोस्टिक ट्रीटमेंट देख रहे हैं ये दोनों keyboard में आपको सेम देखने को मिलेगा, तो इसीलिए दोनों keyboard में आपको जो है एक बराबर साउंड जो है सुनने को मिल रहा था। अब बात करेंगे दोस्तों आपको इस keyboard में क्या क्या फीचर्स जो है अनलॉक होने वाले हैं। दोस्तों विश्वास करो इस keyboard के अगर फीचर्स फीचर्स बताऊं तो ही एक घंटे का वीडियो बन जाएगा। कुछ मैं बता दूंगा, कुछ आप जो है एक्सप्लोर कर लेना। जरूरी जो पॉइंट्स है ये मेरा वादा है कि कुछ भी नहीं छूटेगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं जरूरी जरूरी फीचर्स के ऊपर। विंडोज लॉक बटन बिल्कुल जी हाँ हाजिर है, साथ ही मल्टीमीडिया हॉटकीज का सपोर्ट ऑब्वियसली हाजिर है, एंटी घोस्टिंग का सपोर्ट पूरे keyboard पे है, एनकी रोलओवर पूरे keyboard पे है। क्या ये सारी चीजें कस्टमाइजेबल है? एक एक तिनका जो है इसके अंदर कस्टमाइजेबल है। और साथ ही आपका जो ट्राई मोड कनेक्शन है यानी कि Bluetooth five, WiFi two point four gigahertz और केबल वाला कनेक्शन जो है यहाँ पे टॉगल किया जा सकता है, ये भी एक फीचर है। और साथ ही अगर आप पूरा keyboard रीसेट करना चाहते हो तो उसके लिए जो कॉम्बिनेशन बनता है वो है फंक्शन प्लस स्पेस बार, और साथ ही फंक्शन प्लस एंटर से जो कोने में एल सी डी देख रहे हो तब से बैठे हुए थे कि कब इसके बारे में भैया बताएंगे, उसको जो है आप यहाँ पे टॉगल कर सकते हो। और साथ ही फंक्शन प्लस एक्स से जो है आप इस स्क्रीन को जो है आप बंद कर सकते हो, ऑन कर सकते हो। और अगर आप सोच रहे हो कि इन दोनों keyboard में कितनी कितनी बैटरी लगी हुई है तो देखो बड़ी वाली keyboard जो है इस पर आपको कम सम नहीं बल्कि तीन हजार एम एच की बैटरी लगी हुई है, और छोटे वाले keyboard में यानी कि नम पैड में आपको जो है वन थाउजेंड एम एच की बैटरी लगी हुई है। और यही सब फीचर जो है आपको E K twenty one X में भी देखने को मिलता है। Added the dial knob, dial knob से आप जो है वॉल्यूम कंट्रोल वगैरह कर सकते हो, यानी कि ये छोटा सा keyboard जो है ये भी टोटली कस्टमाइजेबल है। और कस्टमाइजेबिलिटी की जब बात शुरू करेंगे तब आपको पता चलेगा कि इसके एक एक स्विच में क्या क्या कर सकते हो। चलो अब बात कर लेते हैं रंगीनियों की। देखो दोनों keyboard की रंगीनियों के बारे में मैं थोड़ा बहुत तो बता ही चुका हूं आपको, लेकिन इन दोनों keyboard के जो सैचुरेशन है, जो ह्यूज है, इन सबको भी जो है आप पकड़ पकड़ के यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। और सॉफ्टवेयर में जाने की जरूरत नहीं है, सॉफ्टवेयर तो है भी नहीं इसमें, इसमें उससे भी बड़ी चीज है। यहाँ पर आप जो है सारी चीजें ऑनबोर्ड कर सकते हो, यानी कि कॉम्बिनेशन से कर सकते हो। कैसे करोगे? जैसे आर जी बी आपको टॉगल करना है T H eighty V two Pro में, तो आपको फंक्शन प्लस स्लैश को दबाना है, फंक्शन प्लस ब्रैकेट को दबाओगे तो सैचुरेशन चेंज हो जाता है, फंक्शन प्लस प्लस माइनस को दबाओगे तो जो एनिमेशन की स्पीड है वो टॉगल हो जाते हैं, फंक्शन के साथ ऊपर वाले एरो को दबाओगे तो ब्राइटनेस टॉगल होगा, और साइड वाले एरो को दबाओगे फंक्शन के साथ तो ह्यू टॉगल होगा। और साथ ही फंक्शन और बैक स्पेस को दबाओगे तो ये सारी लाइट्स जो है वो ऑफ भी हो जाएंगी। इन दोनों keyboard में आपको अठारह लाइटिंग मोड देखने को मिलता है। और अगर बात करें छोटे वाले keyboard में ये सारी चीजें मुमकिन है कि नहीं, तो बिल्कुल मुमकिन है। वो कैसे होगा? फंक्शन प्लस एंटर से जो है आप यहाँ पर जो है लाइटिंग टॉगल कर सकते हो। Function plus five and six के साथ आप बैकलिट के सैचुरेशन को टॉगल कर सकते हो। फंक्शन प्लस सेवन और एट से आप बैकलिट के स्पीड को टॉगल कर सकते हो। फंक्शन प्लस माइनस के साथ आप ब्राइटनेस टॉगल कर सकते हो। फंक्शन प्लस डिवाइड और मल्टीप्लीकेशन के साथ आप बैकलिट के ह्यू को टॉगल कर सकते हो। फंक्शन प्लस बैकस्पेस से आप इस keyboard के लाइट को बिल्कुल बुझा सकते हो। तो दोस्तों जैसे कि मैं कह रहा था कि इसमें सॉफ्टवेयर नहीं है, सॉफ्टवेयर का भी पिताश्री बैठे हैं, तो वो क्या है? देखो क्वांटम mechanical keyboard समझ लेते हैं थोड़ा सा, क्यों इन keyboard को क्वांटम mechanical keyboard कहते हैं। ये keyboard किसी सॉफ्टवेयर पे रन ना होके फर्मवेयर पे रन होता है। जैसे कि आपको पता ही होगा कि सॉफ्टवेयर में कोडिंग की जाती है, फर्मवेयर में मैकेनिकल लैंग्वेज यूज होता है। ये जो मैकेनिकल लैंग्वेज है इनको कस्टमाइज करना बहुत आसान है। साथ ही ये जो फर्मवेयर है ये ओपन सोर्स है, तो यहाँ पर बहुत सारे नए नए अपडेट्स मिलते रहेंगे और आप खुद भी चाहोगे तो इसमें कस्टमाइजेशन कर सकते हो और ऐसे ऐसे कस्टमाइजेशन कर सकते हो कि उसके बारे में कोई पहले सोचा भी नहीं होगा। और अगर इसके इतने डीप में ना जाते हुए अगर हल्की हल्की चीजों को मैं पकड़ता चलूं तो देखो सबसे पहले यहाँ पर जो आपको फर्मवेयर देखने को मिल रहा है उसका नाम है क्यू एम के। अब इस क्यू एम के फर्मवेयर के ऊपर आपको एक एड ऑन मिलता है जिसे कहते हैं वी आई ए। अब ये वी आई ए जो है आपको देखने में भले ही सॉफ्टवेयर जैसा लग रहा होगा, but that is a add on on Q M K. तो वी आई ए को आप एक्सेस कैसे करोगे, इसको कैसे यूज करोगे, उसके बारे में हल्के से जान लेते हैं। ये keyboard ले रहे हो EPOMAKER के वेबसाइट से, नीचे हर एक का लिंक आपको वैसे देखने को मिल जाएगा, लिंक पे क्लिक करो, नीचे स्क्रॉल करके आओ, यहाँ पे आपको जो है जेसन फाइल देखने को मिलेगा डाउनलोडेबल। यहाँ पर भी आपको दो ऑप्शन मिलेगा, केबल वाले के लिए अलग और टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज के लिए अलग। जो भी आपको जरूरत है उसको डाउनलोड कर लो। अब जो है आप वी आई ए फर्मवेयर को एक ब्राउजर में ओपन कर लो। एक बार वी आई ए फर्मवेयर आपका खुल गया तो इसके बाद सेटिंग्स में जाके आपको डिजाइन टैब को ऑन कर लेना है। यहाँ पर जो है आपको अपलोड कर देना आपका वाला जेसन फाइल। अब जो है आपके पास एक लेआउट आ जाएगा। इस लेआउट में आप बहुत सारी चीजें कर सकते हो। छोटा छोटा पकड़ के चल रहा हूँ। बेसिक में आप क्या कर लोगे, keyboard के किसी भी की के कॉम्बिनेशन को या फिर इंडिविजुअल पकड़ पकड़ के की को जो है आप कस्टमाइज कर सकते हो। लाइटिंग के ब्राइटनेस, विविडिटी, सैचुरेशन, ह्यू, सारी चीजें जो है यहाँ से कस्टमाइज हो सकती है। और जो कॉम्बिनेशन आपको ऑनबोर्ड दबाना पड़ रहा है, फंक्शन के साथ जो स्लैश दबाना पड़ रहा था बैकलिट टॉगल करने के लिए, वो सब यहाँ पे करने की जरूरत नहीं है। सिर्फ एक सिंगल की के ऊपर आप ये रोल जो है असाइन कर सकते हो। और साथ ही अगर मीडिया के कंजम्पशन के लिए आपको कस्टमाइजेशन करना है तो वो भी यहाँ से पॉसिबल है। मैक्रोज वगैरह यूज करना है और उस पे भी बेहतरीन आपको सिंगल क्लिक से मैक्रो अचीव करना है, वो भी पॉसिबल है। और साथ ही एक्स्ट्रा क्या, माउस का बटन हो गया, ये तमाम चीजें जो है इस तरह के फर्मवेयर में पॉसिबल होती हैं। और साथ ही क्या टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज को एक्सेस करना हो, ब्लूटूथ फाइव को एक्सेस करना हो या फिर केबल के अंदर जो है आपको कनेक्शन लेना हो, ये सारी चीजें सिंगल क्लिक से अचीव हो सकती है अगर आप फर्मवेयर को इस तरीके से कमांड करो। और ये जो सारे फीचर्स मैंने बताए क्यू एम के के और इसके ऊपर वी आई ए का जो प्लगइन है, ये सारी कस्टमाइजेबिलिटी आपको इसके जो नमपैड वाला वर्जन है उसके ऊपर भी देखने को मिल जाती है। और अगर बात करें दोस्तों इस keyboard के छोटे से क्यूट से it's screen की, तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप कस्टमाइजेशन करना चाहते हो तो उसके लिए भी जो टूल है आपको EPOMAKER के वेबसाइट में मिल जाएगा, आपको ज्यादा ढूंढना ना पड़े। इसके लिए मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डायरेक्ट वाला दे दूंगा। अब यहाँ पर जो है आप क्या क्या चीजें कर सकते हो, पिक्चर कस्टमाइजेशन कर सकते हो, कस्टम राइटिंग यानी कि अगर आप कुछ लिखना चाहते हो वो दिखा सकते हो, अगर एनिमेशन की दुनिया में हो कस्टम एनिमेशन को सपोर्ट करता है, आप अपना एक पर्सनल एनिमेशन बनाकर भी यहाँ पे फीड कर दोगे। And the great thing is यहाँ पे जो ये टूल है ये हंड्रेड से लेके six five five three five milliseconds को सपोर्ट करता है, which opens a great calibre for this cute screen. और ये एल सी डी दिखाता क्या क्या है, इसके अंदर आपको डेट देखने को मिलेगा, टाइम देखने को मिलेगा, कंपैटिबिलिटी देखने को मिलेगी, इन the sense ये विंडोज के साथ कंपैटिबल है कि इस वक्त मैक के साथ है, कनेक्शन कौन सा वाला एस्टेब्लिश किया बैठा है और साथ ही कितना बैटरी लाइफ बचा हुआ है। ये सारे इंफॉर्मेशन आपको स्क्रीन के अंदर देखने को मिलेगा। और अगर बात करें इस पूरे कॉम्बिनेशन का, ये बेहतरीन फर्मवेयर, इसके इतने बेहतरीन एकॉस्टिक, इसके इतने बेहतरीन स्विच, इसका रेट क्या है, पांच हजार है, दस हजार है, can you guess it? इसका प्राइस है forty nine point nine nine dollar, यानी कि अगर आज के डेट पे जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं उस डेट पर अगर देखें तो four thousand one hundred seventy seven rupees only. और ये जो प्राइस है ये इनका रेगुलर प्राइस है, सेल वाला प्राइस भी नहीं है। तो अगर आपका बजट है फोर थाउजेंड फाइव थाउजेंड के बीच में तो this is the keyboard you should essentially look on. और जो नमपैड है दोस्तों उसका जो प्राइस है वो थोड़ा सा मुझे इन्फ्लेटेड लगा, हालांकि इसका कंस्ट्रक्शन भी उसी लेवल का है। यहाँ पे आपको जो इसका प्राइसिंग है वो sixty nine point nine nine dollar, यानी कि रिकॉर्डिंग के डेट पे ये फाइव एट फोर एट का जो है आपको मिल जाएगा। मेरे भाई लोगों का एक सवाल और रहता है कि कस्टम कितना लग जाएगा या शिपिंग कितनी लग जाएगी। तो देखो शिपिंग तो फ्री है और कस्टम जो है इतने सारे मेरे पास keyboard आ गए हैं EPOMAKER के वेबसाइट से, अभी तक तो नहीं लगा है। तो यहाँ पर आप जो है बेफिक्र रह सकते हो, यहाँ पर जो है आपको कस्टम नहीं लगने वाली। और अगर आपको आज का एपिसोड पसंद आया है, ये वाला keyboard आपको पसंद आया है, या EPOMAKER के वेबसाइट में कुछ और भी कीबोर्ड्स को एक्सप्लोर करना है तो लिंक जो है आपको वीडियो के नीचे देखने को मिल जाएगा। जाओ जाके खरीदो और ऐसा keyboard सजाओ अपने सेटअप पे कि लोग वाह वाह करें। लेकिन वो करेंगे कैसे, आपको करना क्या है, जब ये keyboard आपके घर में आता है आपके सेटअप में इसे ऐड करना है, मुझे मेरे Instagram handle at the rate tech box official में उसका पिक भेज देना है, मैं उठाकर इसे सीधे वोटिंग पे लगाऊंगा। इंस्टा पे वोट होगी, यूट्यूब पे वोट होगी। अगर आपके सेटअप को मिल जाता है सबसे ज्यादा प्यार, सबसे ज्यादा वोट, तो आपको हमारी तरफ से मिल जाएगा एक फ्री डोमिनोज का वाउचर।